नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका ONLY NEWS NATION में। दस हजार चीनी सैनिकों ने भारतीय सैनिकों के सामने कर दिया सरेंडर। भारतीय सैनिकों का बड़ा बड़ा एक्शन, इस एक्शन के बाद चीन में तांडव मच गया है। चीनी सेना परेशान, शी जिनपिंग, शी जिनपिंग को हार्ट अटैक आने वाला है, क्योंकि भारतीय सैनिकों ने जो जलवा दिखाया, जो पराक्रम दिखाया, इसके बाद आप भी हैरान होने वाले हैं। अंत तक वीडियो के साथ बने रहिए और कमेंट बॉक्स में दनादन जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद लिखते जाइए, क्योंकि जरूरी है जय हिंद लिखना। भारतीय सेना की बात आए और जय हिंद ना लिखे वो दर्शक क्या, तो जरूरी है जय हिंद लिखना। चलिए पूरी खबर की ओर बढ़ते हैं। आपको बता दें लगातार सात आठ नौ दौर की वार्ता हो चुकी, उसके बावजूद ये सैनिक हट नहीं रहे थे और पूर्वी लद्दाख पे जमे पड़े थे चीनी सैनिक। अब भारतीय सेना ने पूरा एक्शन लिया और खुद सेना प्रमुख ने, सेना प्रमुख ने कड़े लहजे में कहा कि सेना हटा लो, हटा लो, वरना हम एक्शन लेंगे, यहां भी लेंगे, वहां भी लेंगे। चीन पाक को सेना प्रमुख की दो टूक, दो टूक कहते हुए पूर्वी लद्दाख में कई महीनों में जारी भारतीय सीमा विवाद के बीच army chief general Manoj Mukund र-, अ, नरवणे ने बड़ा ऐलान किया है। नरवणे का बड़ा ऐलान क्या है? उन्होंने कहा, आर्मी चीफ नरवणे ने कहा, भारतीय सेना ले-, केवल पूर्वी लद्दाख ही नहीं बल्कि पूरे एलएसी पर उच्च स्तर की निगरानी रख रही है। आपको बता दें कि दस हजार चीनी सैनिक भाग चुके हैं रण छोड़कर, क्योंकि भारतीय सेना ने अब एक्शन ले लिया है। भारतीय सेना ने कहा कि अब यहां से हटो और ताबड़तोड़ एक्शन लिया है और भारत ने पचास हजार सैनिकों को जमा दिया, उसी बॉर्डर पे जमा दिया, क्योंकि चीन को दबाना है तो उसको उसी भाषा में जवाब देना पड़ता है। और अब भारत ही नहीं, AMERICA, ब्रिटेन, सारे लोग, सारे हर देश के लोग पूरे विश्व में चीन की जिस तरीके से चीन को लताड़ा गया, उसके बाद चीन झुक गया, चीन को समझ में नहीं आया और चीनी सेना वापस हो गई, घर चली गई। चीन ने अपनी सेना को बुला लिया है। इसके बाद भारतीय सेना प्रमुख का जो बयान आया है ये काफी मायने रखता है और ये pakistan के लिए भी मायने रखता है। सेना एलएसी पर किसी भी चुनौती से निपटने के लिए तैयार है, ऐसा कहा सेना प्रमुख ने। उन्होंने बताया कि चीनी सेना से हमारी कोर कमांडर स्तर की आठ दौर की बातचीत हो चुकी थी, उसके बावजूद नौवें दौर की वार्ता का इंतजार कर रहे हैं। उम्मीद है कि बातचीत के जरिए हम समाधान का रास्ता निकाल पाएंगे, ऐसा सेना प्रमुख ने कहा। लेकिन उससे पहले ही दस हजार सैनिक वापस करा लिए चीन ने। चीन डर गई है। भारतीय सैनिकों का साहस, भारतीय सैनिकों का शौर्य यही दिखा रहा है कि जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से चीन जबरदस्ती अड़ा हुआ था और डोकलाम आपको याद होगा, लद्दाख आप देख रहे हैं, इन सब जगहों पे जो निर्णय आया है ये साफ तौर पे संकेत देता है कि आज का भारत नहीं डरेगा किसी जिनपिंग से, किसी तानाशाह से, किसी चीन से, pakistan जैसे किसी भी ऐसे देशों से नहीं डरेगा। भारत का एक अपना वजूद है। भारत आज पूरे विश्व में तेजी से उभरता हुआ राष्ट्र है और ये सब कुछ करके दिखा दिया प्रधानमंत्री narender modi के नेतृत्व वाली सरकार, जो कि सरकार के मंत्री, गृह मंत्री और रक्षा मंत्री खासतौर से राजनाथ सिंह ने जो दिखाया है, खुली छूट दिया सेना को, खुली छूट दिया, आप अपने स्तर पर जो करिए। इसीलिए भारतीय सेना ने पचास हजार सैनिकों को उसी बॉर्डर पे लगा दिया जहां पे चीन ने अपनी सेना लगाई थी। एक इंच घुसने नहीं दिया गया उनको और अब वापस करा दिया गया है, वापस हो गए हैं। कई एक्शन हुए, ताबड़तोड़ गोलियां भी चली, उसके बाद ये जो चीजें सामने आई, ये सेना की बड़ी जीत है। अब हम आपको जनरल मुक-, नरवणे के बयान पर ले चलते हैं, उन्होंने क्या बयान दिया और उसके मायने क्या हैं, बहुत जरूरी है उसको जानना। जनरल मनोज नरवणे ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि लद्दाख में टकराव के मोर्चों पर स्थिति नहीं बदली है। उन्होंने कुछ सैनिक पिछले इलाकों से सैनिकों को कुछ कम किया है, यानी कि हटाया है। सरकार का निर्देश साफ है, हम अपने मोर्चे पर डटे रहेंगे, चाहे सर्दी हो या गर्मी। दरअसल मामला यह है कि चीन कह रहा है कि जो दस हजार सैनिक भागे हैं वहां से, वो सर्दी के कारण भागे हैं, लेकिन भारतीय सेना कह रही है कि भारतीय सेना कमजोर इतनी नहीं है, भारतीय सेना मजबूत है और जो हमारे पचास हजार सैनिक लगे हुए हैं वो अभी भी लगे रहेंगे और लगातार लगे रहेंगे और हम एक इंच बढ़ेंगे ही, घटने का नाम नहीं लेंगे, क्योंकि पुरानी चीजें अब बदल चुकी हैं। आपको बता दें, जनरल नरवणे ने आगे कहा कि चीन के मूवमेंट को हम लगातार मॉनिटरिंग कर, कर रहे थे, लेकिन उन्हें फर्स्ट मूवर एडवांटेज था, पहले आने वाले को यह फायदा हमेशा रहता है। स्वास्थ्य जरूरतों के मद्देनजर स्थानीय कमांडरों को भी जरूरी अधिकार दिए गए ताकि स्थानीय स्तर पर जरूरी फैसले ले सकें और हम अपने सैन्य तैयारियों को चुस्त और मुस्तैद कर रख सकें। हमारा वार सटीक होगा, pakistan पर बोले नरवणे। नरवणे सेना प्रमुख हैं, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि भारतीय सेना का वार सटीक होगा और pakistan डरे, भारतीयों को अब डरने की जरूरत नहीं है। pakistan को लेकर जनरल नरवणे ने कहा कि pakistan आतंकवाद को अपनी सरकारी नीति के तौर पर इस्तेमाल करता आ रहा है। हमने स्पष्ट कर दिया है कि हम पलटवार का अधिकार सुरक्षित रखते हैं, कभी भी पलटवार कर सकते हैं। और आपने surjikal strike, एयर स्ट्राइक तो देखा ही होगा, भारत एक्शन लेता है, अचानक से एक्शन लेता है और पड़ोसी मुल्क की क्या औकात है यह हम सत्तर सालों से देख रहे हैं। कैसे हमने बांग्लादेश को pakistan से अलग किया, कैसे हमने कारगिल में हमारी कम सैनिकों ने उनको धूल चटा दिया, वहीं पर गिर के मारे।
मरे, कितने सैनिक pakistan के मरे, भूखे मरे, जंगलों में भटके। ये अभी बयान, हाल में ही बयान आया है pakistan के इमरान खान की विपक्षी पार्टी के नेताओं का कि कारगिल के समय में pakistan के नेता वो सैनिक भटक रहे थे, बिना खाए भटक रहे थे जंगलों में, उनके पास खाने तक के लिए अनाज नहीं था। यह है भारत, जिस भारतीय सैनिकों पर कुछ आ, सबूत गए, सबूत मांगती है भारतीय सैनिकों से, उनके लिए यह कठोर जवाब है। उन्होंने कहा कि हम अपनी तरफ से किसी भी स्थिति का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। हमने सैनिकों के लिए सर्दी से बचाव और जरूरत से बेहतर उपकरण मुहैया कराए। pakistan नहीं है, pakistan की भिखारी सेना नहीं है कि बिना खाए मरेगी। बहुत अच्छी व्यवस्था हो रही है, टॉप क्लास की व्यवस्था मिल रही है भारतीय सैनिकों को। हमारे जवानों का मनोबल काफी ऊंचा है, किसी तरह की चिंता की बात नहीं है, ऐसा नरवणे कह रहे सेना प्रमुख हैं। और जरूरी है जो देश की सेना सरहद पे अपना सब कुछ छोड़कर परित्याग करके वहां पे रह रही है, ये तो pakistan की तानाशाही रवैया, pakistan में लोकतंत्र नहीं है, वहां की सेना सिर्फ युद्ध करे, और उनको सैनिक भी नहीं कहूंगा मैं तो आतंकवादी कहता हूं। जितने भी हमारा चैनल, हम pakistan के बॉर्डर पर रहने वाले सब आतंकवादी हैं और वो जितने मारे जाएं उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता है और बिना खाए मर रहे हैं। लेकिन भारतीय सैनिकों की बात करें तो बहुत अच्छी व्यवस्था भारत के लोग दे रहे हैं, ये सेना प्रमुख ने खुद कह दिया। बता दें कि भारत और चीन के बीच एलएसी पर स्थित पहले से भी नाजुक हो गई है, स्थिति नाजुक है क्योंकि मामला गंभीर है, लेकिन भारतीय सेना मुस्तैद है। एलएसी की ताजा तस्वीरों से खुलासा हुआ कि दोनों देश के सैनिक 100 मीटर से कम दूरी पर तैनात हैं। ऐसे में कभी भी विवाद का बम फूट सकता है। इन तस्वीरों में एक तरफ भारतीय तो सामने चीनी सैनिक है, यानी कि आमने सामने 100 मीटर पे हैं। ऐसे में जब 10,000 सैनिक वापस होते हैं, चीनी सेना वापस होती है, पीछे हटती है, तो यह भारत की बहुत बड़ी जीत है। इस जीत के बाद भारतीय सेना प्रमुख का जो बयान आता है कि हम अभी भी डटे रहेंगे और एक इंच नहीं हटेंगे, ये और ज्यादा मायने रखता है भारतीय सैनिकों के लिए और जो सैनिकों के प्रशंसक हैं उनके लिए नहीं, जो सेना से सबूत मांगते हैं। सबूत मांगने वाले गैंग के मुंह पे तो तमाचा पड़ता रहता है। हर surjikal strike, एयर स्ट्राइक और जितने भी स्ट्राइक हो, स्ट्राइक पे स्ट्राइक होता रहेगा। सबूत गैंग ऐसे ही मिट्टी में मिलते रहेंगे, धूल चाटते रहेंगे, उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। कमेंट बॉक्स में आप भी जय हिंद लिखिए, जुड़े रहिए ONLY NEWS NATION के साथ। वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।